आज के टॉपिक का नाम है Calendar, और पढ़ाऊंगा ऐसे जाएगा सीधा दिमाग के अंदर। किसी भी महीने का, किसी भी साल का, किसी भी दिन का कोई कोड याद नहीं करवाऊंगा। बिना कोड को याद करे ऐसा धमाकेदार कॉन्सेप्ट लेकर आया हूं कि आंखें मीच के सारे सवाल करोगे अगर ये वीडियो आपने पूरी देख ली तो। स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Dear Sir में। आइए दोस्तों स्टार्ट करते हैं कॉन्सेप्ट से, because आप ही जानते हैं कि कॉन्सेप्ट is power. बिना कोई कोड याद किए Calendar के सारे सवाल आंखें मीच के बनाएंगे। अब अगर मेरे साथ आज पूरा कॉन्सेप्ट सीख लेंगे तो स्टार्ट करते हैं Calendar से ही। तो Calendar हमें पढ़ना है आज और बहुत बढ़िया तरीके से पढ़ना है। तो बात करते हैं पहले Calendar में होता क्या क्या है। Calendar में हमें देखने को मिलता है साल, ठीक है। हम क्या देखते हैं Calendar में? साल देखते हैं, कौन सा साल चल रहा है। अब साल के अंदर क्या होते हैं, कुछ महीने होते हैं। तो साल के अंदर हमें देखने को मिलते हैं कुछ महीने। महीनों के अंदर कुछ होते हैं सप्ताह, जिनको हम बोलते हैं वीक, ठीक है। कुछ वीक्स होते हैं, कुछ हफ्ते होते हैं, कुछ सप्ताह होते हैं। और अगर मैं सप्ताह की बात करूं तो हर सप्ताह जो होता है वो सात दिन का होता है भाई। मंडे टू संडे हमारा जो हम काउंट करते हैं इंग्लिश में वो हमारा होता है। अब यहाँ पर कुछ दिन भी होते हैं महीने में, तो ये चीज़ें हमें बस पढ़ लेनी है, क्या क्या चीज़ें होती हैं, इन्हीं से कॉन्सेप्ट निकल के आ जाएगा। मैं बात करता हूँ एक साल की, ठीक है। एक साल में कितने महीने होते हैं आपको बहुत अच्छे से पता है भाई, बारह महीने होते हैं, जनवरी से लेकर दिसंबर तक, ठीक है। अगर मैं बात करूं हफ्तों की, सप्ताह की, कि कितने सप्ताह होते हैं, तो देखिए एक साल में पहले आप देखिए दिन कितने होते हैं। एक साल में या तो तीन सौ पैंसठ दिन होते हैं या तीन सौ छियासठ, थ्री हंड्रेड सिक्सटी सिक्स डेज होते हैं। ऐसा कब होता है? आपको लीप ईयर का पता होना चाहिए भाई। एक लीप ईयर होता है, लीप ईयर क्या होता है उसको जानते हैं। देखिए सबसे पहले आप समझिए साल, एक साल में तीन सौ पैंसठ दिन होते हैं। एक साल का मतलब इस तरीके से भी समझ लो कि भाई जब हमारी पृथ्वी जिस पे हम रह रहे हैं वो जब सूरज का पूरा एक चक्कर लगा लेती है तो एक साल हो जाता है, या हम कहते हैं तीन सौ पैंसठ दिन लगते हैं उसको पूरा एक राउंड लगाने में, पूरा एक रोटेशन लेने में। लेकिन तीन सौ पैंसठ दिन नहीं लगते, थोड़ा एक्स्ट्रा टाइम लगता है। अगर मैं थोड़ा राउंड ऑफ करके बताऊं ना तो तीन सौ पैंसठ दिन छः घंटे लगते हैं। कितना टाइम लगता है? तीन सौ पैंसठ दिन और छः घंटे भी लगते हैं साथ में एक्स्ट्रा। अब देखिए एक साल में इतना टाइम लगा, फिर दूसरे साल में भी इतना ही लगेगा, तीसरे साल में भी इतना ही लगेगा और चौथे साल में भी इतना ही लगेगा, ठीक है। तो यहाँ पर लेकिन चौथा साल आने के बाद छः बारह अठारह चौबीस, ये चौबीस घंटे हो जाएंगे। छः छः घंटे अगर हम मिला देंगे और चौबीस घंटों का तो एक दिन बनता है। तो हर चार साल के बाद ये जो चौबीस घंटे बन जाते हैं, इसको हम क्या करते हैं, चौथे साल में इस पूरे चौबीस घंटे का एक दिन जो है वो हम ऐड कर देते हैं फरवरी के, ठीक है।
फरवरी के कौन से दिन में, उनतीस दिन में। मतलब फरवरी वैसे तो अट्ठाईस दिन की होती है, लेकिन हम क्या करते हैं छः छः घंटों से बना वो एक दिन हर चार साल के बाद बनेगा, और हर चार साल बाद वो एक दिन हम फरवरी के महीने में कर देते हैं जोड़, और उसमें हमारे होते हैं उनतीस दिन फरवरी में। तो ये जो एक साल में एक्स्ट्रा दिन होता है उसी साल को हम लीप वर्ष या लीप ईयर कहते हैं। और ये हमारा उसमें जो साल के दिन होंगे वो होंगे तीन सौ छियासठ दिन। ये हर चार साल के गैप से चलता है, ठीक है। सन दो हज़ार, दो हज़ार चार, दो हज़ार आठ, दो हज़ार बारह, फिर आपका दो हज़ार सोलह, और अब जो आएगा अगले साल दो हज़ार बीस, अभी उन्नीस चल रहा है, दो हज़ार बीस जो आएगा तो उसमें भी हमारा क्या होगा, लीप ईयर होगा, फरवरी में एक दिन हमारा एक्स्ट्रा मिलेगा। तो ये हमारा लीप ईयर का कॉन्सेप्ट था। अब आते हैं हम दोबारा वापस हफ्तों पर कि एक साल में कितने सप्ताह होते हैं। तो मैं क्या करूंगा, मैं यहाँ पर ये देख रहा हूँ भाई एक साल में अगर मैं एक साधारण साल की बात करूँ, अच्छा ध्यान रखना मैं जो वर्ड यूज़ करूंगा एक सिंपल ईयर के लिए मैं बोलूंगा एक साधारण साल, ठीक है, ऑर्डिनरी ईयर। और लीप ईयर आपको पता ही है, अगर लीप ईयर की बात होगी तो हम तीन सौ छियासठ दिन लेंगे। तो अगर मैं एक साधारण साल की बात करूं उसमें कितने हफ्ते होते हैं, तो मैं क्या करूंगा, एक हफ्ते में सात दिन होते हैं, तो मैं उसको सात से डिवाइड कर दूंगा। तो अगर मैं सात से डिवाइड करूंगा यहाँ पर, तो यहाँ पर कितना आएगा आपका, सात पंजे पैंतीस, एक बचेगा पंद्रह हो जाएगा, सात दूनी चौदह। इसका मतलब बावन हफ्ते तो पूरे पूरे आ जाएंगे, सात दूनी चौदह, लेकिन एक जो है एक दिन बच जाएगा, एक दिन एक्स्ट्रा बच जाएगा जो किसी हफ्ते में हम ऐड नहीं कर पाएंगे। बावन हफ्ते पूरे बन गए, एक दिन बचा, इस एक दिन को हम बोलेंगे ओड डे, ठीक है, मतलब एक अलग दिन। तो हमारे पास एक साल में बावन हफ्ते, बावन हमारे पास सप्ताह हो जाएंगे, और एक हमारे पास क्या होगा, एक हमारे पास होगा ओड डे, अलग दिन कि जो हफ्ते में नहीं काउंट हो सका या जिसका हफ्ता नहीं बन सका, ये हम उसको कहेंगे, ठीक है। इसको मैं यहाँ से हटा देता हूँ। अब देखिए आगे बात समझिए, ये बात थी एक साधारण ईयर की, एक सिंपल ईयर की, ऑर्डिनरी ईयर की। अगर मैं बात करूँ एक लीप ईयर की, तो अगर मैं इसको सात से डिवाइड करूँगा तो ये सात पंजे कितना हो जाएगा आपका पैंतीस, और सात दूनी चौदह। यहाँ पर भी सप्ताह जो आएंगे वो बावन ही आएंगे, लेकिन यहाँ पर जो ओड डेज होंगे, एक्स्ट्रा दिन कितने बचेंगे, यहाँ पर सोलह रह जाएगा एंड में, तो सात दूनी चौदह, पंद्रह, सोलह, दो दिन एक्स्ट्रा रह जाएंगे जो किसी हफ्ते में नहीं जुड़ पाएंगे। तो इसका मतलब क्या है, एक लीप ईयर में टू ओड डेज होंगे। ये बात आपको ध्यान रखनी है, ये है आपका एक लीप ईयर। बस यही सारा कॉन्सेप्ट सीख लो। मैं जो तरीका आपको बताऊंगा ना वो सारा इन ओड डे पर ही डिपेंड करता है। आपको ये ओड डेज याद होने चाहिए। एक साधारण साल में एक ओड डे होता है और एक लीप ईयर में दो ओड डे होते हैं। इतनी बात आपको ध्यान रखनी है। आइए अब आगे सीखते हैं क्या क्या आपको सीखने की ज़रूरत है।
आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक सूचना देना चाहता हूं। एट the moment हमारे साथ पैंतीस लाख से ज़्यादा बच्चों का क्राउड है जो हमारे साथ जुड़े हुए हैं। उसमें स्कूल वाले भी हैं, कंपटीशन वाले भी, सरकारी नौकरी वाले भी हैं। तो हम आप सबको आपकी कैटेगरी के अकॉर्डिंग रोज़ाना पी डी एफ प्रोवाइड करवा रहे हैं आपकी ज़रूरत के हिसाब से। स्कूल वालों के लिए भी है, कंपटीशन वालों के लिए, सरकारी नौकरी वालों के, सबके लिए अलग अलग चैप्टर वाइज पी डी एफ दे रहा हूँ, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट दे रहे हैं क्योंकि आपका हमें ख्याल है। आपको क्या करना है, नीचे एक लिंक दिया गया है, उस लिंक पर जाकर एक एप्लीकेशन आएगी, उसको आपको इंस्टॉल करना है। इमोजोन पर जाकर आपको मैथ एंड इंग्लिश अड्डा में कनेक्ट हो जाना। वहां पर हम आपको डेली बेसिस पर पी डी एफ प्रोवाइड करवा रहे हैं, चैप्टर की, प्रैक्टिस की, कॉन्सेप्ट की, हर चीज़ से। वहां से आप सारी पी डी एफ ले सकते हैं, बिल्कुल फ्री में ले सकते हैं। तो आप देर ना करें, इंस्टॉल करके वहां से पी डी एफ ले लें। आपके माइंड में एक सवाल नहीं उठा जो उठना चाहिए था कि सर ये ऑड डेज हम क्यों निकाल रहे हैं, क्यों पढ़ रहे हैं और क्या होते हैं ये। देखिए क्यों निकाल रहे हैं इसका आंसर मैं आपको अभी दूंगा, इसी वीडियो में दूंगा, लेकिन उससे पहले आपको एक नया कॉन्सेप्ट और सिखाऊंगा मैं। सारे कॉन्सेप्ट सीख के फिर सवाल की स्टार्टिंग करेंगे, और जितना आपने अभी तक सीख लिया समझ लो आपको सवाल करना आ गया। जी हाँ आ गया, और मैं करवा भी दूंगा अभी आपको। तो अब हमें ये कैसे पता लगेगा कि सर कौन सा साल लीप ईयर है, ये भी तो पता होना चाहिए ना, सवाल में जरूरत पड़ेगी। तो इसकी भी एक trick है, अगर कोई साल मतलब कोई जो सन है वो चार से पूरा पूरा डिवाइड हो जाए तो वो एक लीप ईयर होगा, अगर वो चार से डिवाइड नहीं होगा तो वो एक लीप ईयर नहीं होगा। कैसे होगा देखिए, मान लेते हैं हमें पता करना है कि सवाल में आया भाई उन्नीस सौ छियानवे है। अब ये उन्नीस सौ छियानवे सन जो है क्या ये एक लीप ईयर है या नहीं, तो हम इसको चार से डिवाइड करके देख लेंगे। अगर चार से कट जाएगा पूरा पूरा, जी हाँ ये चार से कट जाएगा पूरा पूरा, चार दूनी आठ और चार चौक सोलह, इसका मतलब उन्नीस सौ छियानवे एक लीप ईयर है। ऐसे इसके चार साल बाद सन दो हज़ार आएगा, वो एक लीप ईयर होगा, दो हज़ार चार लीप ईयर होगा, दो हज़ार आठ लीप ईयर होगा, दो हज़ार बारह, दो हज़ार सोलह और दो हज़ार बीस जो अब अगले साल आएगा, ये सब लीप ईयर चलेंगे। अब जो डिवाइड ना हो, जैसे कि अभी क्या चल रहा है दो हज़ार उन्नीस चल रहा है, अब ये चार से क्या डिवाइड होता है पूरा पूरा, ये तो डिवाइड नहीं होता, इसका मतलब सन दो हज़ार उन्नीस एक लीप ईयर नहीं होगा। तो ये लीप ईयर पता करने की पहचान है कि चार से डिवाइड करो। लेकिन अगर एक पूरी सेंचुरी आ जाए, एक पूरी शताब्दी आ जाए, शताब्दी कहते हैं सौ साल का एक पूरा समूह, उसको कैसे पता करेंगे? मान लो अगर हमें पता करना हो कि क्या पता करना हो कि सन सोलह सौ, सन सोलह सौ जो है, क्या ये जो सन सोलह सौ था ये एक लीप ईयर था? तो सेंचुरी को पता करने की पहचान ये भाई हम साल को कर रहे थे चार से डिवाइड, सेंचुरी को कर दो चार सौ से डिवाइड, मतलब मैं इसका क्या कर दूंगा, मैं इसका डिवाइडेड बाय चार सौ कर दूंगा कि अगर कोई सेंचुरी चार सौ से डिवाइड हो जाए, चार सौ से भाग हो जाए, तो वो सेंचुरी एक लीप ईयर होगी। ठीक है, सारी सेंचुरी लीप ईयर नहीं होती, जो चार सौ से डिवाइड होगी वही होगी, ये अपने आप में एक फैक्ट है। तो यहाँ पर ये चार सौ से डिवाइड हो जाएगा भाई, दो जीरो से दो जीरो हो गए, चार चौक सोलह, इसका मतलब क्या है कि सन सोलह सौ एक लीप ईयर था।
ठीक है। लेकिन अगर मैं बात करूं किसकी, अगर मैं बात करूं सन सत्रह सौ की, अब यहां पर आपको दिख रहा है भाई जीरो जीरो तो इसमें भी है, लेकिन ये चार सौ से तो डिवाइड नहीं होती, ये इससे कट गया, सत्रह तो चार से नहीं कटेगा, इसका मतलब सन सत्रह सौ एक लीप ईयर नहीं था, ठीक है। तो सेंचुरी की पता करने की पहचान है चार सौ से डिवाइड करना, ये पता चल जाएगा। अब बात कर लेते हैं कि क्या बात कर लेते हैं ओड डेज की। मैंने क्या बताया, सिर्फ ओड डेज सीखने हैं आपको कि कौन से ओड डेज, कितने साल में कितने ओड डेज होते हैं वो सीखते हैं यहाँ पर। तो मैं बात करता हूँ कितने साल की, चार साल की बात करता हूँ। इसको मैं हटा देता हूँ यहाँ से, ये आपको समझाना था, मुझे समझ गया ना भाई। साल पता करना हो चार से डिवाइड और सेंचुरी पता करनी हो चार सौ से डिवाइड, ठीक है। इसको मैं हटाता हूँ यहाँ से। अब बात करते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट बात है और ये कॉन्सेप्ट और बचा है, बस ये लास्ट कॉन्सेप्ट है, ये और सीख के जाना, बिल्कुल बहुत ध्यान दीजिएगा आप, बिल्कुल भी लापरवाही नहीं बरतना। देखिए अगर मैं बात करूँ सौ साल की कि सौ साल में कितने ओड डेज होंगे। अब ये ओड डेज हम निकालते क्यों हैं, इसका जवाब सुन लेते हैं पहले, फिर सीखेंगे ये कॉन्सेप्ट। देखिए ओड डे हम क्यों निकाल रहे हैं, मान लीजिए आपसे कह दिया गया भाई आज जो है वो मंडे है, आज क्या है, आज मंडे है, आज से तेईस दिन बाद कौन सा दिन होगा, ठीक है। सवाल करना स्टार्ट करते हैं, ये कॉन्सेप्ट रोक के सीखेंगे अभी। आज मंडे है, आज से तेईस दिन बाद कौन सा दिन होगा, आपसे ही पूछ लिया गया, तो आप क्या करेंगे, गिनेंगे मंडे ट्यूसडे वेडनेसडे थर्सडे ऐसे तेईस तक गिनते हुए आएंगे? नहीं करना, आपको क्या करना है, अब एक चीज़ और सीखिए आप यहाँ पर। देखिए Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday Saturday Sunday, ये हमारे पास दिन होते हैं। अगर मैं इनको नंबर दे दूं, ये एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, चौथा दिन, पांचवा दिन, छठा दिन, सातवां दिन, ये हमारे पास है। तो मैं क्या पा रहा हूँ, मैं ये पा रहा हूँ कि हर जो होगा आठवें दिन जो होगा वो मंडे ही आएगा वापस पलट के। मतलब अगर मैं सात से डिवाइड कर दूँ तो हर सातवें दिन बाद जो अगला दिन होगा वो मंडे ही होगा। मुझे निकालना है तेईस दिन बाद कौन सा दिन होगा, तो मैं तेईस दिन नहीं गिनूंगा, मैं क्या करूंगा, मैं तेईस को सात से डिवाइड करूंगा। तो यहां पर ये सात तिया इक्कीस, तीन बार तो पूरा पूरा कट जाएगा, बाईस तेईस, ट्वेंटी टू ट्वेंटी थ्री, दो दिन एक्स्ट्रा बचे, दो दिन और डे बचे, कितने दिन बचे, दो दिन बचे हैं। तो यहाँ पर मैं क्या देखूंगा, मैं ये देखूंगा कि मतलब सात तिया इक्कीस के तीन बार तो रिपीटेशन सेम सेम होगी, दो दिन एक्स्ट्रा है, तो दूसरे दिन अगर मैं देखूं दूसरे नंबर पे कौन आ रहा है, ट्यूसडे आ रहा है, तो इसका मतलब ये है कि तेईसवें दिन जो होगा ना वो कौन होगा, वो कौन सा दिन होगा, वो आपका ट्यूसडे होगा। तो जो दिन आपने माना होगा ना वहां से हम एक के स्टार्ट करेंगे। हमने अभी मंडे माना था पहले नंबर पे, पहले तारीख पे, तो मंडे एक और दो दिन एक्स्ट्रा थे हमारे पास, तो एक दिन दो दिन, तो हमारा तेईसवें दिन क्या होगा, क्या होगा आपका ट्यूसडे होगा। तो इस तरीके से हमारे और डे काम आने वाले, इसलिए हमने ये निकाला है, ठीक है। हमें सारी काउंटिंग नहीं करना पड़ेगी, हमसे कोई सा भी दिन पूछ ले, हमसे पूछ ले, मान लीजिए पैंसठवां दिन कौन सा होगा, पैंसठवां छोड़ो, आपसे पूछ लिया कि आपसे ये पूछ लिया कि इसी इसमें कि आपका पचासवां दिन कौन होगा, मतलब पचासवें दिन कौन सा दिन होगा, पचासवें नंबर पर या पचास दिन बाद कौन सा दिन पड़ेगा। तो हम क्या करेंगे, सात सत्ते उनचास, एक बचा, एक क्या है भाई, एक तो मंडे है, तो पचासवें दिन भी मंडे होगा।
ऐसे शॉर्ट trick ला के डायरेक्ट आंसर आएंगे, इसलिए हमने ये ऑड डे निकालना सीखे हैं। ठीक है, ये बात समझ में आ गई। आइए अब सीखते हैं सेंचुरी का कॉन्सेप्ट जो हम सिखाने जा रहे थे आपको, उसको हम पूरा कर लेते हैं और फिर आएंगे अपने लंबे लंबे सवालों की तरफ। अब देखिए सौ साल की अगर मैं बात करूंगा कि सौ साल में कितने जो होंगे वो ऑड डे होंगे, तो यहाँ पर आप कहेंगे भाई सौ साल हैं, एक साल में तो एक ऑड डे होता है, सौ साल में सौ हो जाएंगे। बिल्कुल गलत जवाब। जी हाँ, क्यों? क्योंकि इन सौ सालों में बीच बीच में लीप ईयर भी तो आएगा ना, तो लीप ईयर आएगा और जहां जैसे लीप ईयर आया वहां पर दो ऑड डे हो जाएंगे। इसका मतलब हर एक साल, हर चार साल के बाद जो है वो दो दो दिन एक्स्ट्रा ऐड होते जाएंगे। तो अगर मैं इस हिसाब से पूरा इसका कैलकुलेशन करूं, सौ सालों में जितने लीप ईयर होंगे, जितने सिंपल ईयर होंगे, उनमें कितने कितने ऑड डेज आएंगे, और उन सबको जोड़ूं और उसको अगर मैं हफ्ते बनाऊँ, मतलब मैं उसका हफ्ता मतलब सेवन से डिवाइड कर करके अगर मैं अलग कर दूँ ना, तो बताइए कितने दिन रह जाएंगे? सिर्फ पाँच दिन ऐसे बचेंगे जो हमारे ऑड डेज निकल के आएंगे। मतलब पाँच दिन जो है ना, वो पाँच दिन होंगे आपके ऐसे कि जो हफ्ते में नहीं बन पाएंगे। या मैं ये कह सकता हूँ कि ऑड डेज जो होते हैं वो सौ साल में कितने होते हैं? पाँच होते हैं। ठीक है, ये बात आप ध्यान रखना कि सौ साल में अगर मैं सारे दिनों को सात से डिवाइड कर दूँ, ठीक है, सारे दिनों को सात से डिवाइड कर दूं, तो पांच दिन ऐसे हैं जो डिवाइड नहीं हो पाएंगे, जो अलग रह जाएंगे हफ्ते से। तो उसमें सौ साल में फाइव ऑड डेज होते हैं, ये बात ध्यान रखना आप, और ये नोट कर लेना, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात मैं आपको भी बता रहा हूँ, ये ध्यान रखना, ठीक है, क्योंकि इससे ही सवाल आपके बनेंगे। क्योंकि आपसे पूछेगा उन्नीस सौ सड़सठ, उन्नीस सौ सत्तर, तो वहाँ कैसे जाएंगे हम? वहाँ इनकी हेल्प से जाएंगे। कैसे जाएंगे वो भी अभी करवाऊंगा, सब कुछ करवाऊंगा। यहाँ पर मैं दो सौ साल की बात करता हूँ। अब दो सौवीं शताब्दी की अगर मैं बात करूँगा तो यहाँ पर इसका डबल हुआ तो इसका भी डबल कर देंगे, तो यहाँ पर कितने दिन हो जाएंगे? टेन डेज होने चाहिए। लेकिन मेरे प्यारो एक बात आप और सोचो कि टेन डेज में तो एक हफ्ता आ रहा है, मतलब सात दिन का एक हफ्ता बन सकता है अलग। तो मैं क्या करूंगा, अगर मैं इसमें से भी सात दिन हटा दूंगा तो कितने दिन रह जाएंगे? सिर्फ तीन दिन रह जाएंगे जो एक हफ्ता नहीं बना पाएंगे, एक सप्ताह नहीं बन पाएगा, एक वीक नहीं बन पाएगा। तो इसको अगर मैं सेवन से डिवाइड करता हूँ तो तीन दिन एक्स्ट्रा बच जाएंगे। तो इसका मतलब मैं ये कह सकता हूँ कि एक दो सौ साल के समूह में तीन ऑड डे होते हैं। ठीक है, ये बात आप ध्यान रखिएगा यहाँ पर। ऐसे ही मैं बात करूंगा आप कितने साल की, अब मैं बात करूंगा तीन सौ साल की। तो तीन सौ साल में इसी तरीके से आएगा आपका सिर्फ एक ऑड डे। ठीक है, कितना आएगा? सिर्फ एक ऑड डे आएगा। ऐसे अगर मैं चार सौ साल की बात करूंगा, चार सौ साल में कितने होते हैं, तो चार सौ साल में आपके एक सौ साल में पाँच थे, तो चार सौ साल में कितने हो जाएंगे आपके? पाँच चौक बीस हो जाएंगे। इस हिसाब से तो है ना, बीस ऑड डे आएंगे।
लेकिन एक बात और सोचो अब आप क्या कि चार सौवां जो ये वर्ष होगा ये तो खुद अपने आप में एक लीप ईयर होगा। अभी मैंने आपको सेंचुरी की पहचान बताई कि जो चार सौ से डिवाइड हो जाए, यहाँ पर ये चार सौ से डिवाइड नहीं हो रहा था, ये नहीं हो रहा था, ये नहीं हो रहा था, ये तो हो गया। इसका मतलब ये चार सौ से डिवाइड हो गया, तो इसमें जो आखिरी साल होगा उसमें लीप ईयर होगा वो, तो उस लीप ईयर का भी एक दिन हम और जोड़ेंगे, तो इसका मतलब बीस दिन ये और वो एक दिन और जुड़ जाएगा इसके लीप ईयर होने की वजह से। और ये लीप ईयर क्यों है? क्योंकि चार सौ से डिवाइड हो रहा है। तो जब वो एक दिन हम और जोड़ देंगे कितने दिन हो गए? इक्कीस दिन हो गए। तो इक्कीस दिन का मतलब क्या होता है? एक हफ्ते में सात दिन होते हैं, सात तिया इक्कीस, पूरा पूरा कट गया ये, तो कुछ भी एक्स्ट्रा दिन नहीं बचा भाई, तीन हफ्ते, तीन सप्ताह, तीन वीक निकल गए बिल्कुल बिल्कुल। तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि चार सौ में साल में कोई भी ओड डे नहीं होता, ये बात आप ध्यान रखना। और यही इसकी सबसे इंपॉर्टेंट बात है, मोस्ट इंपॉर्टेंट बात यही वाली पॉइंट की है, ठीक है। तो वीडियो छोड़ने की ज़रूरत नहीं है, हर एक पॉइंट पे कुछ नया सिखा रहा हूँ मैं आपको। तो इसका मतलब क्या है कि इसमें जो है चार सौ में साल में कोई भी ओड डे नहीं होगा, जीरो ओड डे, कोई भी दिन ऐसा नहीं है जो अलग रह गया हो, सारे दिनों के हफ्ते बन चुके, सप्ताह बन चुका है, वीक कंप्लीट हो चुका है। तो इसी तरीके से बिल्कुल क्या हो जाएगा आपका चार सौ का जो पूरा पहाड़ा है, मतलब आठ सौवां सन जो होगा, ठीक है, सन बारह सौवां होगा, ठीक है, सन सोलह सौ होगा, सोलह सौ का हमने अभी बताया भी था आपको, ऐसे सन दो हज़ार होगा। ये सारे क्या हैं? ये सारे ही आपके लीप ईयर होंगे। और लीप ईयर होने की वजह से इनमें क्या होगा, इन सभी में क्या है, ज़ीरो हमारे ओड डे होंगे, कोई भी एक्स्ट्रा ओड डे नहीं होगा। मुबारक हो आपका कॉन्सेप्ट पूरा। यहीं पे एक सवाल करवा दूंगा मैं आपको हाथों हाथ, देखिए कैसे सवाल होगा अब वो आपको बताता हूँ। मान लीजिए हमें निकालना है कि एक जनवरी दो हज़ार पंद्रह को कौन सा दिन था। क्या निकालना है हमें कि एक जनवरी दो हज़ार पंद्रह को कौन सा दिन था। अब यहाँ पर हमें निकालना है एक जनवरी दो हज़ार पंद्रह को कौन सा दिन था। हमें कुछ नहीं दिया, हम क्या अंतर्यामी हैं जो आंसर लेके आएंगे? अरे आप अंतर्यामी ही बन गए अब, आप ये समझ लो, कोई सा भी दिन कोई सी भी डेट निकालेंगे। अब आप कैसे निकालेंगे, देखिए दो हज़ार पंद्रह की हमसे बात की गई है, तो दो हज़ार पंद्रह की बात की गई है, लेकिन दो हज़ार पंद्रह का सिर्फ अभी एक ही दिन हुआ है। अभी कितना दिन हुआ है? सिर्फ एक ही दिन हुआ है, एक जनवरी। तो इसका मतलब मैं काउंट जो करूंगा, मैं दो हज़ार चौदह साल तो पूरे पूरे काउंट करूंगा कि दो हज़ार चौदह साल पूरे हो गए हैं। दो हज़ार पंद्रह लगा वो पहला ही दिन है, भी नया साल है, ठीक है। तो दो हज़ार चौदह साल काउंट करने मुझे, अब कैसे करूंगा, देखिए इसको मैं तोड़ के लिखूंगा। सबसे पहले कैसे तोड़ूंगा भाई, दो हज़ार चौदह को मैं लिख सकता हूँ सन दो हज़ार और जमा चौदह साल अलग लिख सकता हूँ मैं, ऐसे मैं लिख सकता हूँ, ठीक है। ये मैंने लिख दिया। अब यहाँ पर मुझे पता है कि दो हज़ार साल में तो कोई भी ओड डे नहीं होता। अब यहाँ पर आपको ओड डेज निकालने पड़ेंगे। मुझे पता है कि दो हज़ार में कोई भी ओड डे नहीं है, इसका मतलब सन दो हज़ार तक कोई भी ओड डे नहीं मिला मुझे, सबके पेयर्स बन चुके हैं, सारे वीक्स में आ चुके हैं। अब मैं इन चौदह सालों की बात करूँगा, लेकिन इन चौदह सालों में कुछ तो सिंपल ईयर होंगे, कुछ लीप ईयर भी होंगे। तो वो कैसे पता करूँ?
लीप ईयर पैदा करने की पहचान मैंने आपको बता दी है, चार से डिवाइड कर लो। तो अगर मैं इस चौदह को चार से डिवाइड करूंगा तो चार तिया बारह, चार तिया बारह, तीन बार कटा, इसका मतलब तीन लीप ईयर इसमें पड़े होंगे। भाई चार चार साल बाद चार तिया बारह, तो इस चौदह साल में सिर्फ तीन ही लीप ईयर पड़े होंगे। तो अगर मैं बात करूं लीप ईयर की, लीप ईयर में कितने ऑड डेज होते हैं? लीप ईयर में दो ऑड डे होते हैं, पड़े कितने? तीन पड़े, तो तीन दूनी छः ऑड डेज तो लीप ईयर वाले हो गए। ठीक है भाई, छः ऑड डेज तो हमारे कौन से हो गए? छः ऑड डे हमारे हो गए लीप ईयर वाले। अब चौदह साल में से तीन लीप ईयर थे, उनको मैंने हटा दिया, कितने साल बचे? ग्यारह साल बचे सिंपल वाले। और ये सिंपल वाले कौन से होंगे? सिंपल वालों में तो एक ही ऑड डे होता है, तो ग्यारह साल में ग्यारह ऑड डे हो गए। तो छः ऑड डे ये हो गए, ग्यारह ऑड डे ये हो गए, और एक तारीख का एक दिन बीत चुका है, ठीक है, एक जनवरी लग चुकी है, तो एक दिन आपका ये वाला होगा। तो ये आपके कितने दिन हो गए? ग्यारह और एक बारह और छः अट्ठारह, अट्ठारह दिन आपके टोटल हो गए। अब अगर मैं अट्ठारह दिन को सात से दोबारा डिवाइड करूंगा, हफ्ते अलग करूंगा, सप्ताह बनाऊंगा, तो सात दूनी चौदह, सात दूनी चौदह, तो दो हफ्ते तो बन गए पूरे पूरे, पंद्रह सोलह सत्रह और अट्ठारह, ठीक है, चार दिन रह गए। कितने दिन बचेंगे आपके? रिमाइंडर क्या आएगा? चार आएगा। ये चार रिमाइंडर आएगा, यही आपका आंसर है। आपको ये देखना है कि हफ्ते का चौथा दिन कौन सा होता है, तो मंडे, ट्यूसडे, वेंसडे और थर्सडे। तो चौथा दिन हमारा थर्सडे होता है, तो इसका मतलब मैं कह सकता हूँ कि हमारा क्या होगा? थर्सडे होगा। तो एक जनवरी दो हज़ार पंद्रह को क्या होगा? थर्सडे होगा। आइए इसको चेक भी कर लेते हैं ना हाथों हाथ। ये मैंने निकाला मोबाइल और ये मैंने निकाला Calendar, और मुझे जाना है सन दो हज़ार पंद्रह में, तो मैं जाऊंगा, इसको कैसे जाना पड़ेगा मुझे तो ये भी नहीं आ रहा है इसमें। ये आ गया हमारा सन दो हज़ार चौदह पंद्रह, ये आ गया। तो हमें निकालना है एक जनवरी दो हज़ार पंद्रह, एक जनवरी दो हज़ार पंद्रह आप देख सकते हैं यहाँ पर थर्सडे ही दिखा रहा है। ठीक है, ये है हमारी trick का कमाल। कोई कोड याद नहीं करना, कुछ भी याद नहीं करना, बस कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए। आप आंखें मीच कर कोई सा भी सवाल कर सकते हो, इस बात की गारंटी मैं खुले आम दे रहा हूँ यहाँ पर। और अब मैं सवाल भी करवाऊंगा, तो आइए इस वीडियो को आप लाइक करके मेरा हौसला बढ़ाइए और मैं आपका कॉन्फिडेंस बढ़ाता हूँ सवालों को धड़ल्ले से करवा कर। अब देखिए आपके ऊपर डिपेंड है, अगर आप इस चैप्टर को अपने स्ट्रांग बनाना चाहते हैं ना तो ये सवाल और करेंगे मेरे साथ। वो पिछले सवाल से ये हार्ड है, क्यों? उसमें मैंने स्टार्टिंग की डेट ले ली थी, काम आसान था। यहाँ पर बीच की डेट आएगी, लास्ट की डेट्स भी आएंगी, तो इसको कैसे करेंगे वो जानते हैं। सवाल स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर है कि दो अक्टूबर सन अट्ठारह सौ उनहत्तर को कौन सा दिन था? जो भी दिन था बहुत खास दिन था। इस दिन एक ऐसे महान व्यक्ति का जन्म हुआ था कि जिन्होंने हमारे देश हिंदुस्तान की, भारत की बिल्कुल काया ही पलट दी। इन्होंने अंग्रेजों से हमें मुक्ति दिलाई है और इनका नाम है श्री महात्मा गांधी जी। जी हाँ, महात्मा गांधी जी जिनको हम जानते हैं बापू के नाम से, उनका जन्म दो अक्टूबर अट्ठारह सौ उनहत्तर में हुआ था। अब इस दिन कौन सा दिन था ये हम जानेंगे कि कौन से दिन वो पैदा हुए थे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। अब स्टेप सीखिएगा मेरे साथ, क्या क्या हमें करना है। सबसे पहले मुझे ये देखना है कि ये अट्ठारह सौ उनहत्तर है ना, तो मैं इसको मानूंगा अट्ठारह सौ अड़सठ।
क्यों मानूंगा? क्योंकि जो सिक्सटी नाइनवा ईयर से इसके सिर्फ दो अक्टूबर तक, मतलब ये इतना चला है, तो इस साल को हम बाद में निपटाएंगे। इससे पहले हम ये देखते हैं कितने साल कंप्लीट हो चुके हैं। तो अट्ठारह सौ अड़सठ साल कंप्लीट हो चुके हैं। इसको मैं कैसे लिख सकता हूँ? इसको मैं लिख सकता हूँ सोलह सौ प्लस कितने दो सौ, सोलह सौ और दो सौ कितने होगा अठारह सौ, और अड़सठ बाद में आ जाएगा अड़सठ। तो इस तरह से इसको मैं तोड़ के लिख सकता हूँ। अब मुझे पता है कि भाई सोलह सौ में कोई भी ओड डे नहीं होता, दो सौ में कितने होते हैं, दो सौ में आपके तीन ओड डे होते हैं, और अड़सठ में कितने होते हैं। अब अड़सठ का एक पंगा और है, क्या हमें ये देखना पड़ेगा इसमें लीप ईयर भी होंगे। लीप ईयर पता करने का तरीका ये है, चार से डिवाइड कर दो इसको। तो चार से जब मैं डिवाइड करूंगा भाई चार एकम चार, दो बचेगा यहाँ पर, कितना हो जाएगा ये अट्ठाईस हो जाएगा, चार सत्ते अट्ठाईस, मतलब सत्रह उसमें लीप ईयर्स होते हैं। सत्रह सत्रह जो है वो लीप ईयर होंगे, और साधारण वाले सिंपल ईयर कौन से होंगे, इसमें माइनस कर देंगे एक, और यहाँ पर आ जाएगा ये आपका इक्यावन। तो सत्रह हमारे लीप ईयर हो गए, और हर एक लीप ईयर में दो ओड डेज होते हैं, तो सत्रह दूनी कितने हो जाएंगे चौंतीस जो है हमारे ओड डे आ गए लीप ईयर से, और इक्यावन सिंपल ईयर थे, सिंपल ईयर में एक ही ओड डे होता है, तो इक्यावन साल के इक्यावन डेज आ गए हमारे इसके। इस तरीके से हमने इतने साल के सारे ओड डेज निकाल लिए। कितने हो गए आपके ये चार और एक पाँच और तीन आठ, पाँच और तीन आठ, अट्ठासी डेज आ गए। अब कार्रवाई करते हैं दो अक्टूबर सन अट्ठारह सौ उनहत्तर की, इस पूरे साल की। अब मुझे क्या करना पड़ेगा, बहुत लंबा सवाल हो जाएगा ये, तो क्या करना पड़ेगा, मैं पहले जनवरी के जोड़ूं, फिर फरवरी के, मार्च के, अप्रैल के, सबके गिनूं, सबके जोड़ूं, सात से डिवाइड करूं, ऐसा करूंगा क्या? नहीं, इसका भी शॉर्ट तरीका है। देखिए अगर आपको लास्ट का कोई महीना दे रखा हो तो क्या करना, आप आप ना पीछे से स्टार्ट कर देना। फिर देखिए अक्टूबर के बाद क्या आता है, नवंबर और दिसंबर, ये दो महीने आते हैं। दिसंबर में कितने दिन होते हैं भाई, इकतीस दिन दिसंबर के हो गए, और नवंबर में होते हैं हमारे तीस दिन नवंबर महीने में। अब दो अक्टूबर के दो दिन तो गुजर चुके हैं, अक्टूबर में होते कितने दिन है, इकतीस अक्टूबर होते हैं, ठीक है, इकतीस दिन होते हैं, मतलब इकतीस तारीख लास्ट होती है। तो इकतीस दिन में से थर्टी वन डेज में से मैं टू डेज रिमेन कर दूंगा, मतलब उनको हटा दूंगा, तो बाकी जो मेरे बचेंगे उनतीस दिन बचेंगे। तो ये कितने आ गए मेरे, नौ और दस का जीरो हासिल लगाए, तीनों तीन छः और तीन नौ, तो नब्बे दिन आ गए ये मेरे बाद वाले। मुझे तो इससे पहले वाले निकालने। तो मैं क्या करूंगा, मुझे पता है कि एक साल में तीन सौ पैंसठ दिन होते हैं, तो अगर मैं तीन सौ पैंसठ में से नब्बे दिन माइनस कर दूंगा तो ये मेरे कितने आ जाएंगे, सोलह में से नौ गया सात, तो दो सौ पिछहत्तर दिन आ जाएंगे। देखिए अगर हम इकतीस जनवरी के लिखते हैं, फिर फेब के गिनते, मार्च अप्रैल मई जून जुलाई अगस्त सबके जोड़ते तो बहुत लंबा टाइम लगता। हमने यहाँ से पीछे से निकाल लिया, फटाफट आंसर आ गया। तो इसका मतलब क्या है कि दो सौ पिछहत्तर दिन लगे हैं जनवरी से अट्ठारह सौ उनहत्तर जनवरी से दो अक्टूबर तक। इसके अगर मैं ओड डेज निकालूंगा तो सात से डिवाइड करना पड़ेगा, आपको पता है, तो यहाँ से निकलेगा सात तीन इक्कीस, ठीक है, बाईस तेईस चौबीस पच्चीस छब्बीस सत्ताईस, कितने बचे आपके, छः बचेंगे। छः पाँच आएगा आपका पैंसठ बन जाएगा, तो सात निम तिरसठ होता है, तो तिरसठ के बाद सिक्सटी फोर चौंसठ और पैंसठ, तो दो दिन रह जाएंगे एक्स्ट्रा, तो दो ओड डेज हमें इस सब से मिल गए। तो अट्ठासी ओड डेज ये हो गए, दो ओड डेज ये हो गए, कितने ओड डेज हो गए टोटल, नाइन्टी ओड डेज हो चुके हैं। नाइन्टी को मैं सेवन से डिवाइड कर दूंगा अपना आंसर लाने के लिए, तो यहाँ पर आंसर आपका आएगा सात एकम सात, ठीक है, सात एकम सात, कितना बचेगा भाई, अगर मैं नाइन्टी को डिवाइड करूंगा सात से तो सात एकम सात, दो बचेगा, ये उतारा नीचे, सात दूनी चौदह, रिमेनिंग कितना बचा, छः बचा, तो छः दिन बचे हैं। छठा दिन कौन सा होता है, जोड़ लो, Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday Saturday. इसका मतलब क्या था, इसका मतलब सैटरडे था, ठीक है, शनिवार का दिन था वो कि जिस दिन महात्मा गांधी जी का जन्म हुआ था, मतलब दो अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को कौन सा दिन था, सैटरडे का दिन था। तो ऐसे आप स्टेप्स फॉलो करते हुए ले आएंगे, और इसका सबसे बड़ा फायदा यह है कि आप इससे कोई सा भी सवाल कर सकते हैं, प्लस आपको कोई सा भी महीने का कोड याद रखना नहीं पड़ेगा कि जनवरी का इतना कोड, मार्च का इतना, भाई कहाँ तक याद रखोगे, बारह महीने होते हैं, ठीक है, सात दिन होते हैं, इतने सारे दशक होते हैं और इतने सारे हमारी सेंचुरीज होती हैं, किस किस के कोड याद रखोगे। तो एक तरीका यह है, सारे सवालों पर अप्लाई करो। एक बात और यहाँ ध्यान रखना, आप देखिए यहाँ पर मैंने ये तीन सौ पैंसठ में से माइनस करें, यहाँ पर आप ये बात और देख लेना कि ये जो हमारा साल है वो कहीं लीप ईयर तो नहीं है, क्योंकि अगर ये लीप ईयर होता तो हम यहाँ पे फिर तीन सौ छियासठ में से माइनस करते हैं, ठीक है, ये बात आप ध्यान रखना, लीप ईयर का सारा पंगा इसी का है। अब देखिए एक फैक्ट और बताता हूँ आपको, चलिए एक फैक्ट पता क्या है कि कोई भी साल जिस दिन से शुरू होता है ना उसी दिन पे ख़त्म होता है। जी हाँ, कोई भी साल हो, कोई भी साल मान लीजिए दो हज़ार उन्नीस जो है, इसको देख लेते ना, दो हज़ार उन्नीस की अगर मैं बात करूं तो दो हज़ार उन्नीस जो हमारा स्टार्ट हुआ है, ये हमारा स्टार्ट हुआ है जनवरी एक था, हमारा मंगलवार का दिन था। तो अगर मैं देखूंगा दिसंबर में, तो दिसंबर में इकतीस दिसंबर भी मंगलवार की ही आएगी। मतलब कोई सा भी साल हो तो जिसमें आपका जिस दिन से वो साल शुरू हुआ है उसी दिन पे वो ख़त्म होगा। मंगल से शुरू हुआ है, मंगल पे ख़त्म, ठीक है, आपका किससे, मंडे से शुरू हुआ, मंडे पे ख़त्म। लेकिन ध्यान रखना, एक बात और ध्यान रखना, क्या आप ये ध्यान रखना कि अगर वो लीप ईयर होगा तो उसमें एक दिन बीच में जुड़ जाएगा, तो फिर एक दिन जुड़ने की वजह से लीप ईयर जो है वो एक दिन बाद ख़त्म होगा। मतलब अगर कोई लीप ईयर है और वो मंडे से स्टार्ट हुआ है, एक जनवरी मंडे की थी, तो उसका इकतीस दिसंबर फिर मंडे का नहीं होगा, उसका इकतीस दिसंबर ट्यूसडे का होगा। क्यों होगा? क्योंकि बीच में लीप ईयर की वजह से एक दिन ऐड हो चुका था। तो ये बात ध्यान रखना। आइए फटाफट अगला सवाल करते हैं, इसको मैं यहाँ से हटा देता हूँ। अगला सवाल है आपका पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को कौन सा दिन था, ठीक है, ये भी हमारे हिस्ट्री में बहुत ही इंपॉर्टेंट दिन है। क्यों? क्योंकि इस दिन हमारे देश भारत ने आज़ादी ली थी, हम इंडिपेंडेंट भारत हुए थे, ठीक है। अब ये कौन सा दिन था ये भी पता चल जाएगा आपको, तो और बढ़िया नॉलेज रहेगी आपकी, भाई ये तारीख, ये महीना, ये सन और ये दिन भी था, दिन भी बताना फिर आप लोगों को, तो और आपका इंप्रेशन अच्छा जाएगा। आइए स्टार्ट करते हैं। क्या सिखाया मैंने, सबसे पहले एक साल पीछे कर लो, ये मैंने कर लिया। क्या ये एक लीप ईयर है? चार एकम चार और ये चार से पूरा पूरा नहीं कटेगा तो ये एक लीप ईयर नहीं है, ठीक है। उन्नीस सौ को मैं कैसे लिख सकता हूँ? उन्नीस सौ को मैं लिख सकता हूँ सोलह सौ प्लस तीन सौ, उन्नीस सौ हो गए और प्लस छियालीस हो गए। सोलह सौ में मुझे पता है कोई और डे नहीं होता, तीन सौ में कितने होते हैं? एक होता है। छियालीस सौ में, छियालीस साल में मैं देखूंगा कितने लीप ईयर पड़े होंगे, तो छियालीस साल में आपके पड़े होंगे चार एकम चार, फिर इसको भी चार से काटूंगा, चार एकम चार, तो ग्यारह हमारे लीप ईयर पड़े होंगे। हर एक लीप ईयर में दो ओड डे होते हैं, तो ग्यारह दूनी बाईस ओड डेज हमारे लीप ईयर से आ गए। और फिर बाकी कितने साल बचे, इसको मैं माइनस कर दूंगा लीप ईयर को, तो ये हमारे बाकी पैंतीस साल बचे। और पैंतीस साल ये सिंपल वाले, तो सिंपल में एक में एक होता है ओड डे, तो पैंतीस साल में पैंतीस हो गए। तो यहाँ से निकल के आ गया आपका पैंतीस, पाँच और एक छः और दो आठ और तीन और दो पाँच, ठीक है। ये आपका निकल के आ गया पाँच और दो सात और एक आठ और तीन और दो पाँच, तो अट्ठावन ओड डेज तो यहाँ से निकल के आ गए। अब हमें निकालने हैं पंद्रह अगस्त तक के ओड डेज। अब यहाँ फंसोगे आप, कैसे करेंगे? ये तो बीच में है भाई, ना पीछे से आ सकते ना शुरू से आ सकते। अब क्या करेंगे, देखिए दो तरीके हैं इसको करने के। पहला तरीका ये है कि आप वही करो कि भाई जनवरी के इकतीस होंगे, फरवरी के अट्ठाईस होंगे, इस तरह से आप करेंगे, ठीक है। इस तरह से आप करते हुए आएंगे। लेकिन अब यहाँ पर जो दिक्कत होगी ना आपको, वो दिक्कत ये होगी आपको आठ महीनों का जोड़ना पड़ेगा, ठीक है। कितने महीनों का? आठ महीनों का आपको जोड़ना पड़ेगा। लेकिन इसका दूसरा तरीका आपका एक और हो सकता है। क्या तरीका हो सकता है आपका? दूसरा तरीका ये हो सकता है कि आप ना उन महीनों के सिर्फ ओड डेज काउंट कर लो, आप पूरे पूरे महीने की, हमें क्या निकालना है, हमें किससे मतलब है, हमें तो ओड डेज से मतलब है, तो सिर्फ ओड डेज निकालो। तो देखिए जनवरी इकतीस की होती है, इकतीस को मैं सात से भाग दूंगा तो अट्ठाईस बार चला जाएगा, कितने दिन बचेंगे, तीन एक्स्ट्रा दिन बचेंगे। इसका मतलब मैं कह सकता हूँ कि जनवरी में सिर्फ तीन दिन एक्स्ट्रा है। फरवरी तो पूरी पूरी कट जाएगी, फरवरी में कोई भी एक्स्ट्रा दिन नहीं है। ऐसी मार्च भी इकतीस का है तो मार्च में ही है, उसके बाद फिर दो आएगा, उसके बाद फिर आपका तीन आएगा। भाई जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल मई, उसके बाद जून आएगा, उसके बाद आपका जुलाई आएगा, और अगस्त के तो पंद्रह दिन है, तो पंद्रह दिन मैंने पूरे काउंट कर लिए। ऐसे आपका का, काम जल्दी हो जाएगा, डायरेक्ट हमारे ओड डेज ही निकल के आ गए। तो देखिए तीन और दो पाँच, तीन और दो पाँच, तो पंद्रह और दस कितने हो गए, पच्चीस, पच्चीस और छः आपके हो गए इकतीस, तो इकतीस ओड डेज आपके यहाँ से आ गए। तो अट्ठावन ओड डेज ये थे, इकतीस ओड डे ये हो गए आपके। इसको हम प्लस करेंगे, आठ और एक नौ, पाँच और तीन आठ, नवासी होगा, इसको हम सात से डिवाइड कर देंगे, आंसर आ जाएगा हमारा सात एकम सात, ठीक है। इसको मैं बल्कि डिवाइड करके दिखाता हूँ आपको अच्छे से, कहीं आप कंफ्यूज हो जाओ। सात एकम सात, एक बचेगा, उन्नीस उतारा, यहाँ पे सात दूनी चौदह, कितने बचे, पाँच बचा, तो पाँच बचा। पाँच कौन सा दिन होता है भाई, Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday, Friday होता है पाँच। तो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि हम लोग, हम भारतीय लोग जो है वो फ्राइडे के दिन आज़ाद हुए थे, ठीक है। हमारी जो आज़ादी हमें मिली थी कौन से दिन मिली थी, फ्राइडे को मिली थी। अब एक बात आप और ध्यान रखिएगा, अब यहाँ पर थोड़ी सी एक्स्ट्रा नॉलेज मैं आपको देना चाहूँगा।
हम जो है फ्राइडे को हुए थे पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, फ्राइडे का दिन था, रात के बारह बज के पाँच मिनट का। जी हाँ, इतनी गहरी नॉलेज कौन देगा आपको। रात के बारह बज के पाँच मिनट थे, मतलब चौदह अगस्त से पंद्रह अगस्त लग चुकी थी भाई। बारह बज के पाँच मिनट पे हम आज़ाद हुए, इसका मतलब बारह बजे के बाद रात के अगला दिन लग जाता है, अगला दिन लग चुका। तो इस वजह से हम लोग पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को आज़ादी मनाते हैं। पाकिस्तान में चौदह अगस्त को आज़ादी मनाई जाती है क्योंकि वो पहले ही आज़ाद हो चुका था। तो हम यहाँ पर वो एक दिन पहले मनाते हैं, तो वो किस दिन मनाया होगा, मतलब उनका किस दिन पड़ा होगा, इससे। तो ये कुछ फैक्ट है, इनके साथ साथ मैंने आपको बताना ज़रूरी समझे हैं, ये भी हमने जान लिया। आइए आगे बढ़ते हैं। दोस्तों अगला सवाल है कि छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को कौन सा दिन था। ये सवाल मैं नहीं करूंगा, ये सवाल आप लोग करेंगे। आप लोग अब मुझे कमेंट करके बताएंगे कि कौन से दिन हमारे देश भारत का जो कानून है वो संविधान जो है वो लागू किया गया था। ठीक है, वही तारीख ये दे रखी है और आसान है, स्टार्टिंग का मंथ है, आपको लेके कर देना है। इससे अगला सवाल है कि पाँच मार्च दो हज़ार बारह को सोमवार था, तो पाँच नवंबर दो हज़ार बारह को कौन सा दिन होगा। ऐसे सवाल भी आते हैं, एक डेट दे दी दूसरी डेट आपसे निकलवा ली। इसके तीन तरीके हैं करने के, एक लॉन्ग मेथड है, एक थोड़ा शॉर्ट मेथड है, एक शॉर्ट ट्रिक है। तीनों बताऊंगा आपको, सब कुछ पता होना चाहिए। देखिए पहला तरीका तो ये सबसे लॉन्ग वाला कि आप ऊपर वाली डेट को भूल ही जाओ कि ऊपर कोई डेट दे रखी है। आप क्या सोचो भाई पाँच नवंबर दो हज़ार बारह निकाला है, आप इसी तरीके से फॉलो करते हुए निकालो भाई दो हज़ार को आप लिखो सोलह सौ, चार सौ बारह, इस तरीके से आप करते हुए ले आओ तो भी आपका निकल के आ जाएगा। दूसरा तरीका, इससे थोड़ा शॉर्ट तरीका ये है कि आप क्या करो, आप पाँच मार्च अब ये दे रखा है तो इसका फायदा उठाओ दूसरे तरीके से। तो आपको क्या करना है भाई, पाँच मार्च से पाँच नवंबर तक जितने भी दिन बन रहे हैं उन दिनों को आप कैलकुलेट करो। ठीक है, पाँच मार्च का अप्रैल मार्च के हो गए बाकी के दिन, ठीक है, मार्च अप्रैल मई जून जुलाई अगस्त सितंबर, इस तरह सारे दिन काउंट करो, वहाँ से सेवन से डिवाइड करके और डेज निकालो, वहाँ से आप आंसर लेके आओ। ये आपका थोड़ा छोटा तरीका है, उससे इससे भी छोटा एक और तरीका है, शॉर्ट ट्रिक है वो सुनो आप। शॉर्ट ट्रिक ये है कि मार्च का और नवंबर का जो महीना होता है ना वो सेम होता है। जी हाँ, पाँच और पाँच मार्च मतलब मार्च और नवंबर का जो कैलेंडर होता है वो सेम होता है। अभी आपको दिखा दूँ, देखिए अगर मैं दो हज़ार उन्नीस का कैलेंडर देखूं तो मार्च में देख रहा हूं मैं, मार्च की स्टार्टिंग हो रही है एक तारीख से, जो कि फ्राइडे को है, और अगर मैं नवंबर की देखूं तो वो भी एक तारीख से हो रही है, फ्राइडे में ही है। तो इसका मतलब मार्च और नवंबर का कैलेंडर महीना सेम होता है। तो अगर पाँच मार्च को मंडे है तो पाँच नवंबर को क्या होगा, मंडे होगा। एकदम से आंसर आएगा, कुछ भी नहीं करना आपको। तो अगर आप हमसे जुड़े हुए हैं, चैनल सब्सक्राइब कर रखा, शॉर्ट ट्रिक पता है, आप फटाक से आंसर लेके आएंगे इस तरीके से। तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अगर आप पहली बार वीडियो देख रहे हो, यहाँ तक पहुंचे हैं तो लाइक करना ना भूलें। और आपको पीडीएफ भी दे रखी है हमने, इस चैप्टर की पीडीएफ भी आपको उसी लिंक पर जाकर मिल जाएगी। क्या करना है, लिंक पर नीचे जाना है, डिस्क्रिप्शन में लिंक को ओपन करके एप्लीकेशन इंस्टॉल कर लेनी है आपको। और उसके बाद जाके आप क्या करेंगे, I M O zone पे आके उसमें हमारे जो ग्रुप है मैथ एंड इंग्लिश अड्डा, उसमें जुड़ जाइए, सारी पीडीएफ मिल रही है। और रोजाना आपको वहाँ पर पीडीएफ अपडेट की जाती है, रोज नई पीडीएफ वहाँ पर जुड़ती है आपके लिए। तो वहाँ से आप फ्री ऑफ कॉस्ट कोई से भी चैप्टर की पीडीएफ ले सकते हैं, practice concept या जो भी आप चाहें। तो मैं जल्द लौटूंगा एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बने रहें डीएसआर के साथ। जय हिंद, जय भारत।